आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Physics, Chemistry, Biology, Doubt का सपाया बस अपना फोन उठाओ, Question की पोटो कीचो Crop करो और तुरंत वीडियो सेलीशन पाओ डाउनलोड नाओ तो Question है High milk yielding varieties of cow are obtained by मतलब जो High milk yielding का मतलब क्या होगा जिनकी average क्या है कोई भी cow का lactating period होता है उसमें वो cow कितना हमें milk provide कर रही है उससे हम क्या निकालते है उसका milk yielding निकालते है ठीक है तो हमसे पूछा है कि जो ऐसी varieties होती है जो High yield होती है मतलब milk yielding होती है उसे हम कैसे obtain कर सकते है कैसे हम उसे provide करा सकते है तो हमें option दे रखे option 1 है super ovulation option 2 है artificial insemination option 3 है use of surrogate mother और option 4 है all the above तो यह हम कैसे obtain कर सकते है कि super ovulation क्या होगा कि जैसे एक cow में ovulation period कितना होता है 22-21 days होता है तो हम इसे क्या कर सकते है reduce करके 5-6 days कर सकते है ठीक है जैसे पहले उसे X produce करने में कितना time लग रहा था 21 days लग रहे थे तो अब वो 5-6 days में ही उतने X produce कर रहे है तो क्या होगा super ovulation हो जाएगा उसके बाद हम क्या कर सकते है artificial insemination से जो भी एक good quality cow है उसमें क्या कर सकते है ऐसा genetic मतलब genetic trait जो है इसके अंदर inseminate कर सकते है जो क्या है हमारा good quality है ठीक है उसके बाद हम क्या कर सकते है जो embryo create होगा उसे हम अलग-अलग cows में implant कर सकते है जिसे क्या कहते है surrogate mother कहते है तो ये तीनों ही क्या है इनसे high milk yielding varieties obtain हो सकती है तो हमारा correct answer क्या होगा option 4 all the above class 11-12 से लेके नीट के लेवल तक 10 मिलियन से जाद स्टूरेंट का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटनेटा